हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया की शुरुआत करते हैं। आज के सेशन में हम लोग plan करेंगे कि इवनिंग में जो traders बहुत रिक्वेस्ट करते हैं कि कमोडिटी ट्रेडिंग में जब crude oil को शाम के सेशन में पाँच बजे के बाद आप लोग ट्रेड कर रहे हो तो आपके क्या ट्रेड plan होने चाहिए। इस सीरीज़ की हम लोग शुरुआत कर रहे हैं। अब लगभग लगभग रेगुलर बेसिस पर हम लोग एक एनालिसिस किया करेंगे कि शाम के सेशन में crude oil को कैसे ट्रेड किया जाए। ये दो बजे इसके बाद से लेकर आप जब तक ट्रेड करेंगे इवनिंग सेशन तक के लिए हमारे पास ट्रेड plan होंगे। सबसे पहले हम लोग crude oil को देखेंगे कि किस तरीके के चार्ट पैटर्न को भी हम ट्रेड कर रहे हैं। टॉप टू बॉटम अप्रोच को जब हम पढ़ते हैं तो मैं आपको सिखाता हूं कि सबसे पहले बिगर टाइम फ्रेम के जाकर चार्ट को देखना चाहिए जब किसी चार्ट को आप देखने की शुरुआत पहली बार कर रहे हो। अगर आप crude oil को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सबसे पहले एक बिगर टाइम फ्रेम को जाके हमको देखना चाहिए, उसके बाद लोअर टाइम फ्रेम पर शिफ्ट होना चाहिए। टॉप टू बॉटम अप्रोच कि ये पता लगे कि बड़े बायर या सेलर क्या कर रहे हैं, उसके बाद उन्हीं बायर अगर ज़्यादा पोटेंशियल दिखा रहे हैं या फिर सेलर अगर ज़्यादा पोटेंशियल दिखा रहे हैं। अगर बायर ज़्यादा पोटेंशियल दिखा रहे हैं तो उनकी तरफ हम ट्रेड एग्जीक्यूशन के लिए plan करेंगे, अगर सेलर दिखा रहे हैं तो उनके साइड अपना ट्रेड एग्जीक्यूशन के लिए plan करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आवरली टाइम फ्रेम पर जाते हैं। अगर आवरली टाइम फ्रेम पर एक हमको अच्छा क्लियर व्यू मिलेगा तो हमको अवर और ऊपर के किसी टाइम फ्रेम पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी रिसेंट टाइम फ्रेम पर अगर आप जाके देखें तो हम लोगों ने crude oil में कॉन्सिक्यूटिव बेसिस पर पैंसठ सौ से गिरावट की शुरुआत की और एक जो लो लगाया वो पचपन सौ का लगाया, लगभग हजार पॉइंट की गिरावट। इस हजार पॉइंट की गिरावट में एक लो के बाद जब प्राइस ने यहाँ से रिट्रेसमेंट किया तो दूसरा लो लगा है प्रीवियस लो को ब्रेक करके। तो यहाँ पर मेजर एक स्विंग ये रहा, एक मेजर स्विंग ये है। उस मेजर स्विंग में जो पहले स्विंग का लो है उसको हम रिटेस्ट कर रहे हैं रिसेंट। अभी अगर रिसेंट टाइम फ्रेम पर अगर आप देखें आवरली टाइम फ्रेम पर, तो इस प्राइस को हम रिटेस्ट कर रहे हैं। तो ये दो तरीके से होता है, समझिए। पहला ये कि कोई भी रेजिस्टेंस एरिया अगर एक बार पुल बैक लेने के बाद ब्रेक हुआ तो पहली बार पहुंचने पर वहां पे शॉर्ट्स की पोजीशन बनेगी, ठीक है। दूसरी बात, अगर वहां जाकर एक्यूमुलेशन चल रहा है तो वो एक्यूमुलेशन दिखेगा लास्ट स्विंग लो के ब्रेक होने से पहले पहले प्राइस वहां पर कंसोलिडेट करेगा। तो रिसेंट crude oil का जो मोमेंटम है वो क्या कर रहा है, कंसोलिडेशन नियर रेजिस्टेंस, कि रेजिस्टेंस के पास अपने प्रतिरोध प्राइस के पास जाकर हम लोग ठहराव कर रहे हैं, कंसोलिडेट कर रहे हैं, वहां पर रुकने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे प्राइस में हमको कैसे अपने एंट्री एग्जिट plan करने होंगे जब हम एक टाइट रेंज को प्ले कर रहे हैं जहां पर सेलर्स हायर साइड बैठे हुए हैं पोजीशंस को एग्रेसिव शॉर्ट करके और बायर्स कोशिश कर रहे हैं इन सेलर्स को ब्रेक किया जाए। तो ये एक हॉट रेंज है, यहां से ब्रेकआउट होने पर वाइल्ड मोमेंटम या लो ब्रेक होने पर लोअर साइड वाइल्ड मोमेंटम की पॉसिबिलिटी होती है। सबसे पहले जो हम लोगों ने मार्किंग की है उसको यहाँ पर लगा के रखते हैं।
6015 के आसपास का ये रेजिस्टेंस एरिया है। अब हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पर शिफ्ट होते हैं। देखिए, समझने की बात यह है कि आप अपने इंट्राडे पोजीशंस को plan कैसे करें, ठीक है। अब हमको फाइंड आउट करना है कि सेलर्स की तरफ से, अच्छा ये सेलर्स रेंज है, प्राइस ने जब ये लो ब्रेक किए तो यहाँ से आप ये डिजास्टर मूव देख सकते हैं 6000 से 5500, कितनी तेजी से प्राइस लोअर लोस लगाते हुए नीचे की तरफ बढ़ा है। तो ये तो एक एग्रेसिव सेलर का पॉइंट है जहाँ से प्राइस को बहुत तेजी से गिरावट करना चाहिए। लेकिन रिसेंट प्राइस में हम लोग जो देख रहे हैं, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाकर देखेंगे कि सेलर्स कैसे रिएक्ट कर रहे हैं। तो सेलर्स का रिएक्शन ये है कि एक बार बिकवाली, दूसरी बिकवाली में लास्ट स्विंग लो भी आप ब्रेक नहीं कर पाए अभी तक। हाँ, अभी कर सकते हैं जब तक आपका 6015 का प्राइस सेफ है तब तक, ठीक है। लेकिन रिसेंट मार्केट कंडीशन को अगर देखा जाए तो सेलर्स उतना एग्रेसिव नहीं है जितना प्रीवियस टाइम की गिरावट पे रहे होंगे। इस टाइम पे ये देखिए, प्राइस ने डाउनवर्ड्स मूव किया, एक स्विंग लिया, दोबारा से लो लगाने के लिए ये मोमेंटम, इस तरीके के वाइल्ड मोमेंटम आपने देखे थे। उस तरीके का प्राइस अभी आपको रिसेंटली नहीं दिख रहा है। हाँ, सेलर्स एग्रेसिव हैं, लेकिन बायर्स के कंपैरेटिवली देखा जाए तो बायर कोशिश कर रहा है अपने लास्ट स्विंग लो को सेफ रखते हुए 6000 के पास कंसोलिडेशन कराने का। यही हमारे लिए सबसे की पॉइंट है। सबसे पहले 6010-15 के प्राइस को मार्क करते हैं। अब हायर टाइम फ्रेम पे दोबारा से लौटते हैं। अब देखते हैं बायर्स क्या कर रहे हैं। सेलर्स का पोटेंशियल आपने देख लिया कि सेलर्स कोशिश तो कर रहे हैं कि शॉर्ट किया जाए, और सेलर्स का बिहेवियर मैंने आपको बताया एग्रेसिव होता है। सर गिरावट होगी तो बहुत तेज होगी, ये गिरावट का साइन नहीं कि छोटी-छोटी रेड कैंडल्स में आप गिरावट कर रहे हैं, इसको आप डाउनफॉल बोल दे, नहीं। और अगर आप बायर्स का प्राइस देखें तो बायर्स अभी तक क्या कर रहे हैं, इन्होंने यहाँ पर देखिए पहला प्राइस क्या करता है बताइए, प्राइस रिपीट इटसेल्फ ना, भाव खुद में दोहराव की प्रवृत्ति रखता है। इसी एक कॉन्सेप्ट पे लगातार हम लोग कॉन्सेक्यूटिव बेसिस पे ट्रेड्स करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप रिसेंट प्राइस को देखें तो यहाँ पर जब ये बॉटम लगा तो लास्ट कैंडल के हाई के ऊपर अगर लगातार कॉन्सेक्यूटिव कैंडल क्लोज करती है उसको हम क्या कहते हैं, पॉजिटिव कंसोलिडेशन बोलते हैं। तो ये एक पॉजिटिव कंसोलिडेशन है और ये पॉजिटिव कंसोलिडेशन कई एक तरीकों से होता है। एक तो ये होता है प्राइस लास्ट कैंडल के ऊपर लगातार रिजेक्शन लेके क्लोज करे तो इसको हम पॉजिटिव कंसोलिडेशन बोलते हैं। कई लोग इसको पॉजिटिव कंसोलिडेशन नहीं समझते कि प्राइस लास्ट कैंडल का डोजी बनाए मॉर्निंग स्टार जैसा और उसके ऊपर कॉन्सेक्यूटिव हायर हाइस के ऊपर हायर हाइस लगाता जाए, वो भी एक पॉजिटिव कंसोलिडेशन है, क्योंकि लास्ट कैंडल के हाई के ऊपर सस्टेन करना प्राइस का, वो चाहे किसी तरीके से करे, चाहे मोमेंटम के साथ करे चाहे कंसोलिडेशन के साथ करे, वो सस्टेनेबिलिटी वही पॉजिटिव कंसोलिडेशन बता रही है, ठीक है। तो ये एक बायर्स अप्रोच है। और यहाँ पर ये जो खरीदारी का तरीका है वो कैसा है, बॉटम के पास प्राइस में लास्ट कैंडल के हाई लगाकर कॉन्सेक्यूटिव हायर हाइस फॉर्मेशन, उसके बाद जब प्राइस गिरता है तो इसी बायर ने अपनी पोजीशन को सेफ रखा, हैमर बनाया, वहाँ से मोमेंटम दिया, तो प्राइस रिपीट इटसेल्फ। और मैंने आपको सिखाया है कि बड़े time frame, hourly time frame के सेटअप छोटे टाइम फ्रेम पांच और दो मिनट के टाइम फ्रेम पर, दो और पांच मिनट के सेटअप आवरली टाइम फ्रेम पर एक दूसरे को रिपीट करते रहते हैं, एक दूसरे को दोहराते रहते हैं।
ठीक है? तो अभी तक के पूरे इस सेशन में जो हमने सीखा कि हम लोग नियर बाई रेजिस्टेंस एक पोजीशन को ट्रेड कर रहे हैं, 6000 के आसपास का रेजिस्टेंस एरिया है, लगभग 5500 के आसपास से जो खरीदारी उठी वो लोअर लोस के फॉर्मेशन को काटते हुए हायर हाइस के फॉर्म, एक हाई के बाद नया हाई, उस हाई के बाद और नया हाई, उस हाई के बाद और नए हाई, ऐसे लगते हुए प्राइस यहाँ तक पहुँच चुका है। और इस पूरे फॉर्मेशन में जो एक की है वो है लास्ट स्विंग लो को सेफ रखना। अच्छा, अभी आपने जो रिसेंट हम लोग मोमेंटम देख रहे हैं बैंक निफ्टी में, वहाँ भी कुछ इसी तरीके का प्राइस एक्शन हम लोगों ने फील किया था कि जब प्राइस हायर हाइस फॉर्मेशन में था और अपने रेजिस्टेंस एरिया के पास पहुँच रहा था तो बस एक ही काम बायर्स कर रहे थे, अपने लास्ट स्विंग लो को सेफ रख रहे थे। मैं आपको बताऊँ, ये देखिए, ये बस देखते जाए, प्राइस को आप देखेंगे तो बहुत अच्छे से आपकी चीजें क्लियर होगी। यहाँ पर अगर आप गौर करें तो क्या हो रहा है, बायर्स प्राइस को सेलर के प्राइस के पास तक ले जा रहे हैं, ले जा रहे हैं और अपने लास्ट स्विंग लो को सेफ रख रहे हैं। ये सेलर एरिया है, तो सेलर एरिया के पास आप डायरेक्ट तो ब्रेकआउट नहीं कर सकते। तो क्या हुआ, एक बार लिक्विडिटी उठाने, एक बड़ी बाइंग उठाने के लिए प्राइस नीचे पुश किया गया और वहाँ से डिमांड उठा के चला गया। अगर ये यहाँ पर रुकता तो ये सेलर्स अप्रोच होती, स्विंग लो ब्रेक होते, फिर ब्रेकडाउन होता। यहाँ पर एक ये पॉजिटिव कंसोलिडेशन था और यहाँ पर एक, अगर आप अभी रिसेंटली देखें तो यहाँ पर एक ये पॉजिटिव पॉजिटिव कंसोलिडेशन का तरीका अलग है, लेकिन है दोनों पॉजिटिव कंसोलिडेशन ही। तो यहाँ पर प्राइस दोबारा एक रेजिस्टेंस एरिया के पास तो हम लोग पहुँच चुके हैं, लेकिन इस रेजिस्टेंस एरिया के पास से अगर आप चाहें कि डायरेक्टली एक अच्छा ब्रेकआउट करके मोमेंटम शिफ्ट कर देंगे तो वो पॉसिबिलिटी कम है, क्योंकि आपको एक लिक्विडिटी, एक बड़ी बाइंग उठाने के लिए लोअर लेवल, निचले स्तर पर आना होगा। वो एरिया ये सारे, ये सारे एरिया। अच्छा, इन एरियाज में आने के लिए, यहाँ से डिमांड उठाने के लिए आपको पहला काम क्या करना होगा, ये स्विंग लो ब्रेक करने होंगे सर, ये स्विंग लो ब्रेक करने होंगे। तो हमारे लिए अब आज रिसेंट सेशन के लिए, इंट्राडे के पूरे सेशन के लिए दो ट्रेड प्लान है। पहला ट्रेड प्लान ये मोमेंटम का रिपीटेशन, ये मोमेंटम का रिपीटेशन जो कि रिसेंट है, अभी दो और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखा दूँगा। इसके बाद दूसरा ट्रेड प्लान ये कि अगर प्राइस इसका रिपीटेशन नहीं करेगा तो क्या करेगा, तो इस एरिया से लिक्विडिटी उठाने आएगा। इसका मतलब है लॉन्ग करने के लिए हम नियर बाई सपोर्ट प्राइस का यूज करेंगे और शॉर्ट करने के लिए उस सपोर्ट के ब्रेकडाउन का यूज करेंगे। तो हमारे लिए मेजर की लेवल क्या है, अभी हमारे लिए 6015 का लेवल कोई की लेवल नहीं, क्योंकि जब वो ब्रेक होगा उसके बाद वो की लेवल है। अभी तो इंट्राडे के लिए हम पोजीशन plan कर रहे हैं, अगर आज ही 6015 ब्रेक हो जाए तो, तो हम मोमेंटम हायर साइड देखेंगे, ठीक है। लेकिन जब तक नहीं ब्रेक हो रहा है तब तक क्या, छोटे टाइम फ्रेम पे दो पोजीशन। पहला ये कि अगर इस रेंज से अभी रिसेंटली आज शाम के सेशन तक कभी भी ये जो रेंज है अगर इसको आप मार्क करें तो ये रेंज है लगभग, आप देखिए अट्ठावन हजार अट्ठावन सौ नब्बे से लेकर उनसठ सौ तक की, ठीक है। ये दस पॉइंट का रेंज है। अगर ये रेंज का ब्रेकडाउन हुआ तो पहला टारगेट आपका होगा अट्ठावन सौ और उसके बाद अट्ठावन सौ सत्तर, पचहत्तर और इस रेंज से कहीं ना कहीं आप बाइंग उठते हुए देखेंगे। जब ये रेंज ब्रेक होगी तो आपका सत्तर अस्सी पॉइंट का लोअर साइड एक अच्छा टारगेट होगा। अगर आप वहां पर एट ई एम हाई को लगा लेंगे तो आप उस मोमेंटम को राइड भी कर पाएंगे। दूसरी बात, ब्रेकआउट होने पर 6015 के बाद आपकी पोजीशन बनेगी, लेकिन 15 मिनट के टाइम फ्रेम की एक कैंडल की क्लोजिंग चाहिए होगी और उस कैंडल का ब्रेकआउट वैलिडेशन चाहिए होगा। तीसरा पॉइंट, इस प्राइस का रिपीटेशन, लिक्विडिटी उठाने अगर प्राइस नहीं आया तो यही बायर्स प्राइस को अप्रोच करेंगे हायर साइड, और इस प्राइस को अप्रोच करने के लिए इसी तरीके का कुछ रिसेंट प्राइस में अभी सेटअप बनते हुए आपको दिखेगा जो प्राइस रिपीट कर रहा है। चलिए पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। आइए, ये क्या है बताइए। प्राइस एक गैप अप ओपनिंग के बाद कॉन्जिक्यूटिव लगातार मॉर्निंग से डाउनवर्ड्स गिरते आ रहा है और गिरते हुए प्राइस ने अपने लास्ट सपोर्ट एरिया के पास एक कैंडल बनाया और उसके हाई के ऊपर कॉन्जिक्यूटिव चार से पांच कैंडल की क्लोज की। तो ये है क्या? एक पॉजिटिव कंसोलिडेशन। पॉजिटिव कंसोलिडेशन और इंट्राडे ट्रेंड जो है वो डाउन साइड है। Previous major trend hourly time frame का अपसाइड है। तो क्या हो सकता है? इंट्राडे छोटे टाइम फ्रेम का ट्रेंड बिगर टाइम फ्रेम में कन्वर्ट हो सकता है। उसके लिए प्राइस को हम लोगों ने plan किया है अट्ठावन सौ अस्सी से लेकर अट्ठावन सौ नब्बे। जब ये रेंज ब्रेक होगी तो लोअर टाइम फ्रेम पांच मिनट का जो डायरेक्शनल मूव है लोअर साइड, ये ट्रेंड कन्वर्ट हो सकता है हायर टाइम फ्रेम में आवरली में। तो आपको जो टारगेट मिलेगा अट्ठावन सौ मिलेगा। ये अस्सी पॉइंट का आपका टारगेट है, पहला बात। दूसरी बात, अगर ये पॉजिटिव कंसोलिडेशन है और प्राइस अपने सपोर्ट एरिया अट्ठावन सौ अस्सी के पास जाए ना और उसके पहले अगर इसी को टच करके यहां पर कोई रिजेक्शन ले तो वहां पर आप लॉन्ग करेंगे और लॉन्ग करने के बाद आपका टारगेट होगा डे हाई छह हजार के पास, पहला रिसेंट टारगेट। अगर ये डे हाई निकलने लगे तो फिर आप छह हजार, छह हजार पंद्रह के बाद पंद्रह मिनट की कैंडल की क्लोजिंग के बाद अपनी पोजीशंस को हायर साइड plan करेंगे। ये जो ट्रेड प्लान अभी रिसेंटली हम लोगों ने डिस्कस किए, ये सारे आज के बस इंट्राडे पर्पज से हैं, जब तक crude oil की क्लोजिंग नहीं होती तब तक। अब कल के लिए जो ट्रेड प्लान रहेंगे वो आवरली टाइम फ्रेम से ही हम डिसाइड कर सकते हैं, पांच या दो मिनट के टाइम फ्रेम पे कुछ नहीं। तो हमारे लिए अगर आप पोजिशनल ट्रेड करते हैं तो ये जो रेंज है अट्ठावन सौ अस्सी से लेकर छह हजार पंद्रह, ये नो ट्रेडिंग रेंज है जो फ्यूचर्स को लॉन्ग कर रहे हैं। crude oil के दो फ्यूचर्स है, एक crude oil mini जो दस का लॉट है और crude oil वो सौ का लॉट है। तो मैं सजेस्ट करता हूं अगर आप नए हैं बाजार में और crude oil mini को ट्रेड कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए crude oil mini को ही ट्रेड किया जाए, क्योंकि छोटा सा टिकट साइज है दस का, तो आपका एसएल और टारगेट में आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी, ठीक है, आप अच्छे से पोजीशन को हैंडल कर पाएंगे। बड़े लॉट साइज के साथ मत जाइए, वहां आपका फंड रिक्वायर्ड मार्जिन भी ढाई लाख के अराउंड बैठता है, यहाँ आपका मार्जिन पच्चीस से तीस हजार, बत्तीस हजार ऐसे बैठता है छोटे लॉट साइज में।
अगर आप कमोडिटी में अभी तक एक्टिव ट्रेडर नहीं है तो ये जो मैं डीमेट यूज कर रहा हूँ ये धन का डीमेट है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप करेंसी, कमोडिटी, एनएसई, बीएसई सारे इंडेक्स, इंडेक्स के साथ स-, सभी सेगमेंट को ट्रेड कर सकते हैं। चलिए, अगर इस सेशन में आपको कोई डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप कुछ नया सीखना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी कमेंट सेक्शन में आप अपनी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है। धन्यवाद।